आज मैं लाई हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट रेसिपी आप सबके लिए। जो भी toxins है बॉडी में उसको क्लेंजिफाई करने के लिए एक बहुत ही easyrecipe है, जिसका नाम है सफ़ेद पेठे का जूस। सफ़ेद पेठे का जूस बनाने के लिए आपको लेना है एक सफ़ेद पेठा। ये कद्दू से बिल्कुल अलग होता है। आपको मार्केट में जाके किसी भी सब्जी वाले पे ये आसानी से मिल जाएगा। जितना बड़ा सफ़ेद पेठा होगा उतना ही जूस अच्छा निकलेगा और उतने ही बीज कम निकलेंगे। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SGfoodworld में। आज मैं आपको बताऊंगी कि ये जो पेठे का जूस है वो कैसे बनाना है और इसके क्या-क्या Benefits हैं। एक बार सफ़ेद पेठे का जूस बनाने के लिए आपको चाहिए कम से कम 250 ग्राम सफ़ेद पेठा। ऐसे कट कर लेंगे और बाकी बचा सफ़ेद पेठा आप फ्रिज में आसानी से स्टोर कर सकते हैं कम से कम 4-5 दिन के लिए। इसको छील के कट कर लेंगे और जो भी बीज हैं वो भी निकाल देंगे, जो ख़राब वाला पोर्शन है वो हटा देंगे और बाकी पीसेस कट कर लेंगे, छोटे-छोटे टुकड़े कट कर लेंगे। ये जो जूस हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही फ़ायदेमंद है और आपको खाली पेट लेना है और इसके 1 घंटे तक कुछ भी नहीं लेना। मॉर्निंग में लें इसको उठते ही। बहुत ही इफ़ेक्टिव जूस है ये। इससे बॉडी क्लीन होती है और जो हमारे अंदर गंदगी जमा हो गई है इंटेस्टाइन्स में वो बिल्कुल क्लीन हो जाती है। मैंने यहाँ पे ब्लेंडर लिया है, जिसके पास जूसर है मैंने बोला है उसमें जूस निकाल सकते हैं, नहीं तो मिक्सी में ब्लेंड कर लें अच्छे से। ब्लेंड करने के बाद एक आप बाउल लेंगे और उस पर सूती कपड़ा लगा देंगे। सूती कपड़े को अच्छे से धो लेंगे पहले। कपड़ा लगाने के बाद इसमें ये जूस डालेंगे और अच्छे से इसका जूस निकाल लेंगे। बहुत ही इजी है। और जिसके बाद मिक्सी भी ना हो तो वो क्या करे, वो ग्रेट कर ले और फिर सूती कपड़े में उसे छान ले। 250 एम एल जूस आपको एक दिन में लेना है। बहुत ही बहुत ही इफ़ेक्टिव है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस जूस का अपना कोई टेस्ट नहीं होता तो आपको पीने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। इस जूस को याद रखें, सिप बाय सिप लें, तभी इसका बेनिफिट सबसे ज़्यादा मिलेगा आपको। मिलूंगी ऐसी ही और recipes के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। अपने सजेशंस एंड फीडबैक ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा और भूलिएगा मत लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना।